हेलो दोस्तों, ROZGAR HIND में आपका स्वागत है। मैं हूं रिजवान और Vande bharat mission का दूसरा फेज़ स्टार्ट होने वाला है। 16 से लेके 22 तारीख तक फिर से फ़्लाइट्स स्टार्ट होंगी, क्योंकि आपको पता है कि 7 से लेके 14 तक जो फर्स्ट फेज़ था उसमें 15,000 लोगों को लाया जा रहा है और वो 12 अलग-अलग देशों से। मैंने आपको पिछली बार बताया भी था, उसमें लिस्ट भी दिखाई थी आपको कि इतने सारे लोगों को इन इन कंट्रीज से लेके आया जाएगा। आज मैं आपको फिर से बताने वाला हूं कि 16 तारीख से लेके 22 तारीख तक एक दूसरा फेज़ स्टार्ट होने वाला है Vande bharat mission का, और जिसमें 31 कंट्रीज़ होंगी और एक सौ उनचास फ्लाइट्स जाएंगी और ये अलग-अलग कंट्रीज़ होंगी। इसमें यूरोप कंट्रीज़ भी इस बार शामिल होगा और उसमें जो लोग आने वाले हैं, मैं आपको बता दूं कि वो सारे लोग अपना अपना खर्चा दे के आएंगे। जो भी फ़्लाइट्स आने वाली हैं, आप यहाँ पे आने के बाद में क्वारंटाइन भी होंगे। क्वारंटाइन का भी मैंने आपको बताया था कि आपको पैसा देना होगा और उसके बाद में अलग-अलग चार्जेस हैं। अगर आपका होटल हाई क्लास का है, मिडिल क्लास का है या गवर्नमेंट की सर्विस लेते हैं, गवर्नमेंट की सर्विस लेते हैं अगर आप, तो आपको फ्री है, कुछ पैसे नहीं देने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अगर आप होटल बुकिंग वगैरह कर, करते हैं या वहाँ पे रहते हैं तो आपको पेमेंट करनी होगी और 10 से लेकर 14 दिन तक का क्वारंटाइन किया जाएगा। ये आपकी प्रॉब्लम के ऊपर होगा। अगर आपके अंदर कोई संक्रमण है तो जाहिर सी बात है आपको हॉस्पिटलाइज्ड भी किया जाएगा। तो ये मिशन जो स्टार्ट हो रहा है, मैं आपको बता दूं कि जो अलग-अलग 31 कंट्रीज़ हैं वो कौन-कौन सी शामिल हैं, उसमें पहले आप ये देख लें। और ये लिस्ट देखिए, मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाई है जो, उस पर आप देख सकते हैं कि यूएसए से 13 फ्लाइट्स आएंगी, जिसमें गुजरात, कर्नाटक, दिल्ली, तेलंगाना और उड़ीसा, चंडीगढ़, केरला। ये नीचे जो है डेस्टिनेशन दिया हुआ है कि जहां-जहां के लोग वहां पे पहुंचेंगे। अब यूएसए से 13 फ्लाइट आ रही हैं, यूएई से 11 फ्लाइट आएंगी, कनाडा से 10 फ्लाइट्स आएंगी, सऊदी अरब से 9 फ्लाइट आएंगी, यूके से 9 फ्लाइट आएंगी, मलेशिया से लेकर 8 फ्लाइट आएंगी, ओमान से 8 फ्लाइट आएंगी, कजाकिस्तान से आएंगी 7 फ्लाइट, ऑस्ट्रेलिया से 7 फ्लाइट, यूक्रेन से आएंगी 6 फ्लाइट, कतर से आएंगी 6 फ्लाइट, इंडोनेशिया से 6 फ्लाइट, रशिया से आएंगी 6 फ्लाइट, फिलीपींस से 5 फ्लाइट, फ्रांस से 4 फ्लाइट, सिंगापुर से 4 फ्लाइट, आयरलैंड से 4 फ्लाइट, किर्गिस्तान से 4 फ्लाइट, कुवैत से 3 फ्लाइट, जापान से 3 फ्लाइट, जॉर्जिया से 2 फ्लाइट, जर्मनी से 2 फ्लाइट, तजाकिस्तान से 2 फ्लाइट, बहरीन से 2 फ्लाइट, अरमानिया, आर्मेनिया से 2 फ्लाइट, थाईलैंड से 1 फ्लाइट, इटली से 1 फ्लाइट, नेपाल से 1 फ्लाइट, बेलारूस से 1 फ्लाइट, नाइजीरिया से 1 फ्लाइट, बांग्लादेश से 1 फ्लाइट। और ये टोटल हो गई 149 फ्लाइट्स। और जो कंट्रीज़ हैं वो 31 वन कंट्रीज़ हैं। उस पर आप नीचे देख सकते हैं कि सभी के नीचे जो है डेस्टिनेशन दिया हुआ है कि किस किस जगह में लोग जाएंगे। जो इंडियंस आ रहे हैं वहाँ से वापस, वो किस किस स्टेट्स के हैं, वो सारा स्टेट वाइज दिया हुआ है, तो आप देख सकते हैं। और अब यहाँ पे क्वेश्चन बहुत सारे लोगों के दिमाग में है कि जो लोग आ रहे हैं वो लोग कौन हैं, क्या उनको जॉब से निकाल दिया गया है, या विजिट पे गए थे, या टूरिस्ट पे गए थे, या कंपनी जो है इंडियंस को वापस कर रही है, भगा रही है इंडियंस को किस लिए, कि अभी इस्लामोफोबिया वाला भी मैसेज वायरल हो रहा था, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने ये आ, क्रिएट किया था एक र्यूमर टाइप का कि वहाँ पे इस्लामोफोबिया की वजह से जो है इंडियंस को वापस कर दिया जाएगा। हालांकि इस तरह की सिचुएशन क्रिएट हुई थी तो वहाँ के लोगों ने, दुबई या गल्फ़ कंट्रीज़ के लोगों ने वार्निंग भी दी थी इस तरह की, क्योंकि फेक न्यूज़ बहुत ज़्यादा वायरल हो रही थी, फेक न्यूज़ बहुत ज़्यादा शेयर की जा रही थी और उसमें कहीं ना कहीं टारगेट किया जा रहा था। तो ये एकदम डिफरेंट सिचुएशन हो गई। लेकिन ये भारत मिशन जो है, ये Vande bharat mission जो है, ये उन लोगों को लाने का है जो लोग हर कंट्रीज़ में, जो मैंने कंट्रीज़ के नाम बताए हैं, वहाँ पे या तो विजिट पे या तो टूरिस्ट पे, और जिनका विजिट वीज़ा एक्सपायर हो गया या टूरिस्ट वीज़ा ख़त्म हो गया या बिजनेस पे गए थे, या तो वहाँ पे बिजनेस नहीं हुआ, या तो उनको जॉब से निकाल दिया गया, क्योंकि आपको पता है कि India में बहुत सारी इस तरह की कंट्रीज़ हैं जो कि जॉब से निकाल रही हैं लोगों को, जिनके पास वर्क नहीं है, या तो वर्क फ्रॉम होम दे रही हैं। तो इस तरह के लोग भी हैं कि जिनको जॉब से निकाल दिया गया है, टर्मिनेट कर दिया गया, जिनका एक्सपायर हो गया है। आपको बता दूं कि जैसे वैलिडिटी होती है, कॉन्ट्रैक्ट होता है कंपनी के साथ में, दो साल का कॉन्ट्रैक्ट अगर आपका है तो दो साल का जब कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाता है तो कभी-कभी कंपनी एक्सटेंड कर देती है, या तो बिना कॉन्ट्रैक्ट के आपसे काम कराती रहती है। तो वो लोग भी इसमें होंगे कि जिनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया अब वो वापस आएंगे। तो इस तरह के जितने भी लोग हैं जिनका बिजनेस चल रहा था या जिनको निकाल दिया गया कंपनी, जिनको कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया, जो विजिट पे गए थे, जो टूरिस्ट वीज़ा पे गए थे, जो बिजनेस वीज़ा पे गए थे, इस तरह के ही लोग होंगे वहाँ पे जो India वापस आ रहे हैं। अभी बहुत सारी कंट्रीज़ में से कुछ और भी अपडेट्स आएंगी। हालांकि ओमान का जो मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि आठ लाख इंडियंस जो है वो निकाले जाएंगे, कहीं ना कहीं वो गवर्नमेंट सेक्टर में इम्पैक्ट करेगा कि उनका अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो बढ़ रहा है इसकी वजह से। तो सभी कंट्रीज़ के साथ ये सिचुएशन हो रही है कि जहां जहां अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो बढ़ रहा है, जिनके पास में अपने लोगों को काम देने के लिए नहीं रह गया है, वो बाहर के लोगों को कैसे काम देंगे, कैसे सैलरी देंगे। और ये India के साथ ये सिचुएशन नहीं हो रही है, ये अलग-अलग कंट्रीज़ के साथ सिचुएशन हो रही है। अगर आप ये सोच रहे हैं केवल India के लोग आ रहे हैं वापस, तो ऐसा नहीं है। जितनी कंट्रीज़ के मैंने नाम गिनाए हैं, अगर इन सारी कंट्रीज़ में अलग-अलग देशों के लोग थे तो उन सभी लोगों को उनके उनके जगह पे वापस किया जा रहा है, उनके जगह में रिपैट्रिएट किया जा रहा है, क्योंकि ये lockdown की वजह से सिचुएशन और हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। तो जिसकी वजह से अभी जब तक हालात सही नहीं होते हैं तब तक के लिए लोगों को वापस किया जा रहा है। उसके बाद जैसे ही एम्प्लॉयमेंट का आ, कुछ रेशियो बढ़ेगा और जॉब्स आएंगी, मार्केट खुलेगी, तो फिर से अपडेट मिलना चालू हो जाएगी और फिर से जॉब अपॉर्चुनिटी जो है आना चालू हो जाएगी। मैं आपको ROZGAR HIND के माध्यम से अपडेट देता रहूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बगल में नोटिफिकेशन बेल है उस पर भी क्लिक कर दें अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और लाइक करना ना भूलें वीडियो को और शेयर भी कर दें, इसलिए कि इस तरह की जानकारी और भी मैं लेके आता रहूँगा तो और भी लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुँचती रहेगी। और एक चीज़ और कि अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, नीचे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखें, मैं आपको क्वेश्चन के आंसर दूंगा। या तो कोई आपको टॉपिक है दिमाग में तो टॉपिक भी ज़रूर लिख दें, मैं आपको टॉपिक के हिसाब से वीडियो बना के अपलोड करूंगा। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, टेक केयर, जय हिंद।